दोस्तों, आज बहुत दिनों बाद मैं आप लोगों से एक बहुत ही कमाल की नोवेल को डिस्कस करने जा रहा हूँ। जिस नोवेल का नाम है Little Women. नोवेल को लिखा था एक American novelist Louisa May Alcott ने। नोवेल पर बहुत बार फिल्म्स भी बन चुकी हैं। मैं शुरू करता हूँ इसकी कहानी। कहानी शुरू होती है मैसाचुसेट्स से, साल 1860, क्रिसमस से कुछ दिन पहले। एक घर में एक औरत और उसकी चार बेटियां रहती थी। सबसे बड़ी मैग, जो कि 16 साल की थी, जिसका स्वभाव एकदम माँ जैसा था। दूसरी जो, जो कि 15 साल की थी और लड़कों की तरह रहना बहुत पसंद करती थी। तीसरी थी दुबली पतली कमज़ोर बैथ, 13 साल की, जिसे धर्म में बड़ा इंटरेस्ट था और ज़्यादातर टाइम ये बीमार रहती थी। और सबसे क्यूट और एलिगेंट एमी, वो थी 12 साल की और सबसे छोटी। इनकी माँ का नाम है मार्च, जिसको ये चारों लड़कियाँ मार्मी कहकर बुलाना बहुत पसंद करती है। और जहाँ तक इनके फादर की बात है, मिस्टर मार्च, वो यूनियन आर्मी में चैपलिन है, यानी अमेरिकन सिविल वॉर का टाइम चल रहा है ये। वो इनके साथ में नहीं रहते, अपनी चारों बच्चियों को अपनी बीवी के भरोसे छोड़ दिया है। गरीबी है भाई, सब कुछ करना पड़ता है। अब फादर इन लोगों के साथ में नहीं रहते, फैमिली गरीब है, तो बड़ी वाली जो दो लड़कियां हैं मैग और जो, वो फैमिली को सपोर्ट करने के लिए काम करती हैं। मैग तो पड़ोस के चार बच्चों को पढ़ाती है और जो अपनी एक पैसे वाली आंटी है उनके यहाँ पर काम करती है, उनका सपोर्ट कर देती है, असिस्ट कर देती है। बैथ कमज़ोर है, कुछ काम नहीं कर सकती, स्कूल नहीं जा सकती, बीमार सी रहती है, तो घर में ही रहती है, घर के छोटे मोटे कामों में हेल्प करवा देती है। सबसे छोटी वाली स्कूल में है, लेकिन उसको आर्ट में बड़ा इंटरेस्ट है और थोड़ी मटेरियलिस्टिक है, मटेरियल चीज़ों की तरफ ज़्यादा आकर्षित हो जाती है। क्रिसमस की शाम मार्मी ने, इन बच्चियों की माँ ने, अपनी बेटियों को कहा कि अपने हिस्से का कुछ खाना गरीब बच्चों को खिलाकर। फैमिली गरीब है लेकिन दिल से बहुत अमीर है। सारे मॉरल सिखाए इनकी माँ ने इनको। प्यार बहुत है इन सब में। सभी फैमिली मेंबर्स क्रिश्चियन मॉरल्स को बड़ा फॉलो करते हैं और इनके पास एक किताब भी है, वो बहुत ही फेमस किताब है, पिलग्रिम्स प्रोग्रेस। ये मैंने आपको पढ़ाई है दोस्तों। ये एक एलेगोरिकल नोवेल है क्रिश्चियन मॉरल्स पर। तो रोज़ ये लड़कियां क्या करती है, उस नोवेल के चैप्टर को थोड़ा थोड़ा पढ़ती हैं, एक एक चैप्टर को पढ़ती है, कोशिश करती है कि उन क्रिश्चियन मॉरल्स को प्रैक्टिस में लाएं। अब क्या होता है, मोहल्ले में एक डांस पार्टी ऑर्गेनाइज होती है। तो जो ऊपर की दो बड़ी लड़कियां हैं, जो और मैग, ये दोनों वहां पर जाती है। वहां पर इनको मिलते हैं इनके पड़ोसी मिस्टर लॉरेंस। ये मिस्टर लॉरेंस एक बहुत ही पैसे वाले आदमी हैं और इनका एक ग्रैंडसन है लॉरी। अब जिस घर में चार चार जवान लड़कियां हो तो उस घर में किस लड़के को इंटरेस्ट नहीं आएगा। तो इन दोनों दादा पोतों को आने लगा इंटरेस्ट इस घर में।
मिस्टर लॉरेंस तो इस फैमिली के मुँह बोले दादा भी बन गए। कुछ ज़्यादा ही घुस रहे थे ये दादा पोते इस फैमिली के अंदर। गिफ्ट्स वगैरह भी बहुत आते थे, लेकिन फिर भी घर की दोनों बड़ी लड़कियों को, मैग और जो को काम करना पड़ता था। मैं आपको बता दूं, ये मिस्टर लॉरेंस और इनका पोता लॉरी, इनका, इनके घर में एक और सदस्य रहता है। सदस्य नहीं है एक्चुअली, ये ट्यूटर है लॉरी का। इसका नाम है मिस्टर ब्रूक। उसका भी एक रोल है यहाँ पर। जब ये पार्टी में थे तो लोगों ने सोचा कि मैग को लॉरी पसंद आ गया है, लेकिन एक्चुअली मैग को इसका ट्यूटर मिस्टर ब्रूक पसंद आ गया था। खैर, अब ये लोग पैसे वाले लोग इस फैमिली के दोस्त बन चुके हैं, गिफ्ट्स वगैरह भी आते हैं, लेकिन फिर भी घर की दोनों बड़ी बेटियों को काम तो करना ही पड़ता था। ऐसे ही एक साल गुजर गया और इस फैमिली की लड़कियों ने पिलग्रिम्स प्रोग्रेस को बड़ा सीरियसली लेना शुरू कर दिया। मैग ने तो अपनी बालों को, बालों की जो लटें थी उनको जला दिया। अजीब अजीब हरकतें करती थी ये बहनें। इस बीच एक खबर आती है कि इनके फादर जो आर्मी में हैं वो बीमार हो गए, उनको निमोनिया हो गया है और इनकी माँ को जाना पड़ेगा, मार्मी को, मिसेस मार्च को जाना पड़ेगा वॉशिंगटन डीसी अपने पति को देखने के लिए, उनकी केयर करने के लिए। तो ये अंकल मिस्टर लॉरेंस बोलते हैं साथ में मैं चलता हूँ। तो वो बोली कि आप रहने दीजिए, बेचारा बूढ़ा आदमी कैसे सफ़र करेगा, उसने यही सोचा। तो मिस्टर लॉरेंस बोले कि मैं नहीं जा सकता, लेकिन ये ब्रूक आपके साथ में जाएगा। ब्रूक को भेज दिया कि वॉशिंगटन डीसी में मुझे काम भी है, वो भी करता आना और इनके साथ चला जा। तो ब्रूक गया भाई इनके साथ में, और पीछे से ये चारों लड़कियां अकेली, लेकिन मिस्टर लॉरेंस है तो देख लेंगे, कोई समस्या वाली बात नहीं है। ब्रूक गया इन लड़कियों की माँ के साथ में इनसे फा-, इनके फादर से मिलने के लिए। तो वहाँ जाकर इसने इन दोनों पति पत्नी को बता दिया कि मैं आपकी बड़ी लड़की मैग को पसंद करता हूँ। तो वो बोले कि अभी तो वो छोटी है। तो बोला कोई बात नहीं, मैं वेट कर लूँगा उसके बड़े होने का। पीछे से ये चारों लड़कियां अकेली थी, तो बैथ हो गई बीमार। वो दुबली पतली सी लड़की थी, वो बीमार हो गई और इतनी बीमार हो गई कि पूछो मत। उसको एक्चुअली एक स्कारलेट फीवर हुआ था। सबको लगा, घर की मेड को लगा जैसे वो बच नहीं पाएगी। बैथ को ये स्कारलेट फीवर लगा था एक गरीब फैमिली के साथ टाइम गुजारने से। ये एक गरीब फैमिली के साथ टाइम गुजार के आई थी, उस फैमिली के तीन बच्चों की वैसे ही डेथ हो चुकी थी, तो इसको भी ये बीमारी लग गई। तो ये इतनी बीमार होती जा रही थी जैसे लग रहा था ये बच ही नहीं पाएगी। लेकिन एक सुबह जब इनकी माँ लौट आई तो वो भी ठीक होने लग गई। अब इस बीच में क्या होता है दोस्तों, ये जो जो है ये अपनी एक वेल्दी आंटी के पास में काम करती थी, मैंने आपको बताया था। लेकिन इस बीच में इसको अपने राइटिंग करियर पर ज़्यादा फोकस करना था, तो ये वापस आ गई वेल्दी आंटी के यहाँ से। और एमी जो कि छोटी वाली थी उसको उस पैसे वाली आंटी के पास में रहने के लिए भेज दिया गया। अब एक और क्रिसमस की सुबह ये लॉरी एक न्यूज़ लेकर आया है, गुड न्यूज़ लेकर, कि जल्दी ही मिस्टर मार्च लौट कर आने वाले हैं। इस फैमिली के हस्बैंड जो है, इस फैमिली के जो मुखिया हैं, वो लौट कर आने वाले हैं। और कुछ ही टाइम में वो वापस आ गए।
और इसके तीन साल बाद, जब तीन साल गुजर गए, अब मिस्टर ब्रूक ने बड़ी वाली लड़की मैग का हाथ मांगा। वो भी मान गई, वो भी शादी को तैयार थी, क्योंकि तीन साल तक ब्रूक ने इंतज़ार किया था और मैग और मिस्टर ब्रूक की शादी हो गई। और ये शादी की बहुत ही सिंपल सी सेरेमनी रखी गई मार्च फैमिली के घर पर ही। इसके बाद दोनों ने एक नई लाइफ शुरू की ठीक ठाक से घर में। मैग के तो दो ट्विन बच्चे भी हुए, डेजी और डेमी। डेजी और डेमी नाम था। अब शादी तो हो गई लेकिन मैग वाइफ की जो ड्यूटीज़ होती थी वो ठीक से पूरी नहीं कर पा रही थी। तब इसकी माँ ने इसको सलाह दी कि ऐसे नहीं चलती, जो लाइफ होती है ऐसे नहीं चलती, मैरिड लाइफ बैलेंस बनाकर चलना पड़ता है। और मिस्टर ब्रूक को भी सलाह दी कि आप भी अपने बच्चों की, अपनी बीवी की कुछ ज़िम्मेदारी लो। ठीक है, अब घर की बड़ी वाली लड़की तो सेट हो गई, लेकिन घर की जो दूसरी लड़की थी जो, उसने राइटिंग शुरू कर दी थी। वो नाम तो नहीं ले लेती थी, ऐसी अनोनिमस नाम से अपना स्टोरीज को, पोएम्स को लिखकर लोकल न्यूज़पेपर में छपवाती थी। उसने अपनी आंटी के यहाँ से काम छोड़ दिया था और ये काम कर रही थी। और छोटी वाली एमी जो थी वो वहाँ पे चली गई थी, मैंने आपको बताया। वो एमी अब वेल्दी आंटी से बहुत अटैच हो गई थी। आंटी एमी को अपने साथ यूरोप ले जाना चाहती थी, जो को नहीं ले जाना चाहती थी क्योंकि जो ने काम छोड़ दिया था वहाँ से, इसलिए एमी से ज़्यादा अटैच हो गई थी, इसलिए एमी को ले जाना चाहती थी। मैंने आपको बताया एमी खूबसूरत थी, तो वैसे ही वो अपनी खूबसूरती का यूज़ कर रही थी। उसने अपने पैसे वाली आंटी को इम्प्रेस कर लिया था, वेल्दी रिलेशंस बना लिए थे, हॉलीडेज पर गई थी यूरोप। जो को अब इस बात से क्या खास फर्क पड़ेगा, कोई खास फर्क भी नहीं पड़ता था, लेकिन उसको एक चीज से बड़ा फर्क पड़ रहा था कि उसकी बीमार बहन जो थी, मैंने आपको बताया दुबली पतली बीमार बहन थी बैथ, वो बड़ी उदास उदास सी रहती थी। उसकी उदासी का रीज़न किसी को नहीं पता था। दरअसल उसकी उदासी का रीज़न था ये लॉरी। लॉरी ऐसे लग रहा था अभी तक कि लॉरी बैथ को बहुत पसंद करता है, लेकिन लॉरी बैथ को पसंद नहीं करता था। जो को पता चला कि लॉरी तो उसे पसंद करता है, ये रीज़न था बैथ की उदासी का। तो जो ने अपनी माँ को जाकर बोल दिया कि मैं लॉरी को पसंद तो करती हूँ, लेकिन एक भाई की तरह मैं उसके साथ कभी रोमांटिक नहीं हो सकती, मुझे अपनी लाइफ में कुछ एडवेंचर चाहिए, अब मुझे अपनी लाइफ में कुछ एडवेंचर चाहिए। वो अपने और लॉरी के बीच में कुछ डिस्टेंस चाहती थी। वो बोली दूर रहूंगी तो फीलिंग्स भी ख़त्म हो जाएगी इस लॉरी की। तो उसको बिना बताए वो चली गई न्यूयॉर्क सिटी। वहां पर जाकर एक गवर्नेस की जॉब पकड़ ली उसने, और वहीं पर इसने जर्मन सीखना भी शुरू कर दिया। ये जर्मन सीखने लगी एक प्रोफेसर से। वो एक अच्छा जर्मन प्रोफेसर था न्यूयॉर्क में, वहीं पर इसकी मुलाकात हुई थी न्यूयॉर्क में। ये उससे अटैच हो गई, वो इसे पसंद आ गया। अब न्यूयॉर्क से जब ये वापस लौट कर आई तो लॉरी इससे नाराज़ था, क्योंकि ये लॉरी को बिना बताए न्यूयॉर्क चली गई थी। वापस आते ही लॉरी ने मौका देकर उससे उसका हाथ मांगा शादी के लिए। तब जो ने सीधा सीधा साफ साफ मना कर दिया। लॉरी का दिल बैठ गया, वो दुखी था।
तब उसके दादाजी मिस्टर लॉरेंस उसे अपने साथ ले गए यूरोप यूरोप ट्रिप पर कि इसका थोड़ा मूड फ्रेश हो जाएगा। और जो वापस आकर बस अपनी बीमार बहन बैत की केयर करने लगे। आप सोचोगे कि बैत का क्या हुआ, मतलब इतना टाइम हो गया, वो बीमार क्यों है? दरअसल वो बीमार बीमार सी और रहने लगी और ज़्यादा बीमार हो गई, उसकी तबीयत वक्त के साथ बिगड़ती जा रही थी और एक दिन उसने शरीर छोड़ दिया। अब लॉरी जो अपने दादा के साथ यूरोप गया था, वहाँ यूरोप में लॉरी की मुलाकात हुई एमी से। एमी से जब मुलाकात हुई तो एमी ने उसको समझाया कि तुम जो ने तुम्हें रिजेक्ट कर दिया तो तुम इतने परेशान क्यों होते हो, तुम्हें लाइफ को एक नए सिरे से शुरू करना चाहिए। फिर बस इन दोनों में इश्क हो गया। उसी दौरान एमी के पास में एक न्यूज़ आती है कि इसकी बहन जो है बैत, उसकी डेथ हो गई है। लेकिन इस एमी ने क्या किया, यहाँ पर रहकर इस लॉरी से शादी कर ली और ये वापस आए, कुछ टाइम बाद लौट कर वापस आए। अब ये कहानी पाँच साल आगे जंप कर जाती है। पाँच साल बाद हम देखते हैं कि प्रोफेसर और जो शादीशुदा हैं और वो जो आंटी का घर था, आंटी जो अब गुजर चुकी है, वेल्दी आंटी, वो इनको रहने के लिए मिल गया और इन्होंने उस घर को स्कूल बना लिया। बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते ये अपनी लाइफ गुजार रहे हैं। एमी और लॉरी भी लौट कर आ चुके हैं, जबकि बड़ी वाली बहन मैक के तो दो ट्विन हो चुके थे, बैत तो गुजर चुकी थी। और अब ये बुक ख़त्म होती है मिसेस मार्च पर। मिसेस मार्च अब साठ साल की हो चुकी हैं और आखिर में ये पूरी फैमिली एक ऑर्चर्ड ट्री के नीचे इकट्ठी होती है। ये तीनों बेटियां, ये माँ, इन तीनों बेटियों के हस्बैंड। मिसेस मार्च सोचती है कि मेरी पूरी फैमिली मेरे साथ है तो ज़िंदगी में किस बात का दुख है। और इसी के साथ दोस्तों ये बुक ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।